Hello friends, welcome to Sai COACHING CENTER. आज हम बात करेंगे क्लास नाइन्थ का एक इम्पोर्टेंट टॉपिक जिसका नाम है बल तथा गति के नियम। आज का जो हमारा चैप्टर होगा वो पूरा हिंदी में होगा और ये क्लास नाइन्थ के साइंस का चैप्टर है। चलिए ज़्यादा ना टाइम वेस्ट करते हुए हम अपने चैप्टर की तरफ बढ़ते हैं। तो सबसे पहले बल और गति के नियम को हम समझते हैं कि बल क्या है। आप कभी कि कभी किसी भी वस्तु को उठाते हैं या कभी किसी वस्तु को ढकेलते हैं या कभी किसी को धक्का मारते हैं तो आपके शरीर में से एक बल उत्पन्न होता है जिससे कि कोई वस्तु दूर चली जाती है या उसको आप खींच लेते हैं। तो उसके क्या-क्या नियम हैं, क्या-क्या बल है, जिसको इंग्लिश में force and law of motion बोलते हैं। इसकी इंग्लिश की वीडियो भी बड़ी जल्दी आने वाली है इस चैप्टर की। तो सबसे पहले हम पढ़ते हैं बल। यह किसी भी कार्य को करने में मदद करता है, किसी भी कार्य को करने में मदद करता है। कोई भी कार्य है उसको करने में जो मदद करता है वो क्या होता है, बल। किसी भी कार्य करने के लिए या तो हम वस्तु खींचनी पड़ती है या धकेलनी पड़ती है, ठीक है। उदाहरण के रूप में मैं आपको बता देता हूँ। दरवाज़ा खोलने के लिए सपोज करिए एक दरवाज़ा है, इसको खोलने के लिए आप यहाँ एक बल लगाएंगे जिससे कि दरवाज़ा को अपनी तरफ खींच सकते हैं। बल आशा करता हूँ समझ में आ गया होगा। तो बल के कुछ प्रभाव यहाँ पर आपके स्क्रीन पे दिए हुए हैं। किसी स्थिर वस्तु को गतिशील बनाता है। उदाहरण के रूप में कोई फुटबॉल पड़ी है, यदि उस फुटबॉल को आप किक मारते हैं तो आपके पैरों द्वारा धक्का मारा जाता है, तो वहाँ पर भी बल लगाया गया। बल किसी गतिशील वस्तु को स्थिर कर देता है। कोई सपोज करिए कोई बॉल है और ये गतिशील है, आप अपने पैर से इस गतिशील बॉल को स्थिर कर सकते हैं। या एक उदाहरण यह भी है जो गाड़ियों के अंदर ब्रेक लगती है। बल किसी भी गति वस्तु की दिशा बदल देता है। जैसे कि स्टीयरिंग होता है, हम कार के अंदर स्टीयरिंग होता है, एक बल के द्वारा ही हम स्टीयरिंग की दिशा को बदल देते हैं जिससे कि हमारी कार अपनी दिशा बदल लेती है।
तो ऐसे ही कुछ हमारे यहाँ पर बल के एग्जाम्पल हैं, उदाहरण हैं। और बात करते हैं, जब हम हथौड़ा मारते हैं तो भी एक बल होता है, बल उत्पन्न होता है, जिससे कि सामने वाली वस्तु या तो टूट जाती है या वो बिखर जाती है। बल के बेसिकली दो प्रकार होते हैं, पहला संतुलित बल, दूसरा असंतुलित बल। जो संतुलित बल होता है उन्हें कहते हैं जो एक दूसरे को निष्प्रभावी करते हैं, जिनका बल जीरो होता है। उदाहरण के तौर पर रस्साकशी। खेलों के अंदर क्या होता है बच्चों, ये एक मैं बता देता हूँ, एक ये इंसान है और एक ये इंसान है। इनके हाथों में एक रस्सी है, ये अपनी तरफ खींच रहा है इस रस्सी को, ये अपनी तरफ खींच रहा है। एक बल इधर लग रहा है जिसको इंग्लिश में फोर्स बोलते हैं, और एक बल इधर लग रहा है जिसको इंग्लिश में फोर्स बोलते हैं। अगर वो दोनों एक अनुसार रस्सियों को खींचते हैं तो यहाँ पर कोई भी कार्य नहीं हुआ। बल तभी कहलाता है जब बल लगाने पर कुछ कार्य हो। जब कार्य ही ना हो तो उस समय जो बल होता है वो संतुलित बल कहलाता है और जिसकी जो वैल्यू होती है वो जीरो होती है। चलिए बात करते हैं हम अपने नेक्स्ट टॉपिक, असंतुलित बल। असंतुलित बल जब किसी वस्तु पर लगे अनेक बलों का परिणाम बल शून्य नहीं होता। जैसे कि उदाहरण के रूप में आपने किसी चीज़ को ठोकर मारी या कहीं आपने मुक्का मारा तो वहाँ पर कोई वस्तु अपनी दिशा बदल लेती है तो वहाँ पर बल होता है वो संतुलित ना होता हो, होकर असंतुलित होता है, जिसको हम असंतुलित बल कह सकते हैं। तो बच्चों, बल के कुछ नियम भी हैं हमारे, जिसको गति के नियम के नाम से बोला हुआ है। तो जितना हो सके बच्चों इस वीडियो को शेयर कर दीजिए अपने दोस्तों के साथ, और अगर आपको किसी भी टाइप की क्वेरी है तो मेरे इस नंबर पर कॉल कर सकते हैं एनी टाइम। चलिए अब हम पढ़ते हैं गति के नियम। गति के नियम बच्चों को हम कई भागों में पढ़ेंगे। हुआ यूं, एक उदाहरण देके आपको बताता हूँ। एक न्यूटन जी हमारे साइंटिस्ट थे जो पेड़ के नीचे बैठे और उन्होंने क्या देखा, एक सेब पेड़ से गिरकर ज़मीन पर पड़ा। तो वो सोचते हैं कि ज़मीन हर ज़मीन पर भी क्यों सेब पड़ा, सेब कहीं और क्यों नहीं पड़ा। उनके दिमाग में इस प्रकार के क्वेश्चन उठे जिससे कि उन्होंने अपने नियम दे दिए और आज पूरी दुनिया उनके नियम को पढ़ती है।
ऐसे ही बच्चों मैं आपको कहूँगा कि आप भी अपने जीवन में कुछ ना कुछ क्वेश्चन अपने टीचर से पूछते रहिए, मुझसे पूछते रहिए, मुझे व्हाट्सएप करके पूछते रहिए, जिससे कि आपका दिमाग कुछ नई चीज़ों को आविष्कार कर सके। चलिए नियम की बात करते हैं। उसका पहला नियम गति के नियम का क्या कहता है बच्चों? पहला नियम कहता है न्यूटन गति के प्रथम नियम, न्यूटन के गति के प्रथम नियम के अनुसार कोई वस्तु अपनी विराम अवस्था या एक समान रैखिक अवस्था में तब तक बनी रहती है जब तक उस पर कोई असंतुलित बल कार्य ना हो। चलिए आपको एक उदाहरण के रूप में इसको समझाते हैं कि क्या है ये। उदाहरण यूँ यह है कि कोई एक बुक आपके आसपास या कोई भी चीज़ विराम अवस्था मतलब रेस्ट पोजीशन पे पड़ी है, वो जब तक गति में नहीं आएगी तब तक आप उस पर कोई बल ना लगाओ। तो ये पहला नियम दिया था न्यूटन जी ने। और आप देख रहे होंगे कि अपने आसपास कोई अगर वस्तु गति में है, जैसे गाड़ी है, वो जब तक विराम अवस्था में नहीं आएगी तब तक आप एक ब्रेक से उस पर बल ना लगाओ। ठीक है बच्चों, ये था गति का पहला नियम। अब हम बात करते हैं दैनिक जीवन में न्यूटन की गति का नियम। एक व्यक्ति अगर बस में खड़ा है तो बस अचानक चलने से व्यक्ति पीछे की तरफ जाता है। हुआ यूँ कि जो व्यक्ति है वो एक विराम अवस्था में होता है बस में, और जब बस चलती है तब वो पीछे की तरफ जाता है। तो यह भी एक दैनिक जीवन में न्यूटन गति का नियम है। बच्चे आसानी से इसको आप पढ़िए। और भी बहुत हमारे पास नियम के अनुसार हम यहाँ पर बात करेंगे जो आपके लिए इम्पोर्टेंट है। गीले कपड़े को तार पर सुखाना। जब कपड़े को हम झटकते हैं तो वहाँ पर भी न्यूटन का नियम लगता है बच्चों। झटकने से क्या होता है कि कपड़ों के अंदर जो पानी होता है उन पे एक बल पड़ता है, बल से जो पानी होता है वो गतिशील होके बाहर आ जाता है। और भी हमारे पास ऐसे उदाहरण हैं, कैरम की गीटियाँ, हमारा चलना, फुटबॉल खेलना, दरवाज़ा खींचना, किन्हीं वस्तु को उठाना। हमारे आसपास न्यूटन एक ऐसे साइंटिस्ट थे जिन्होंने आसपास की इतनी चीज़ों को हमको सिखाया जो आज हम पूरी दुनिया उनको फॉलो करती है।
चलिए अब हम बात करते हैं अपना नया टॉपिक, जिसमें हम पढ़ेंगे द्रव्यमान तथा जड़त्व। क्या होता है जड़त्व? जड़त्व किसी वस्तु का वह गुण है <clears throat> जिसके कारण वह अपनी विराम अवस्था तथवा एक समान की गति अवस्था में परिवर्तन का प्रतिरोध करता है। उदाहरण के तौर पर बच्चे, इसको एक इंग्लिश में इनर्शिया बोला जाता है। आप सभी इस वीडियो को अगर देख रहे हो तो ये मेरा द्वारा दिया गया एक्सपेरिमेंट ज़रूर करिए। ये एक गिलास है बच्चों, इस गिलास के ऊपर आपको एक कार्डबोर्ड टाइप की शीट को रखना है और उसके ऊपर बच्चों आपको जेब में से निकालना है पाँच रुपये का सिक्का, ठीक है, और उसे रख देना है। <clears throat> और अचानक से आपको इस कार्डबोर्ड को हटा लेना है। तो आप क्या देखोगे, पाँच रुपये का सिक्का जो है वो गिलास के अंदर आ जाएगा। तो हुआ क्या बच्चे, इसमें जो पाँच रुपये का सिक्का है वह विराम अवस्था में था, उसको विराम अवस्था में रहने के लिए एक प्रतिरोधक मिला, एक परिवर्तन मिला, एक फोर्स लगा लो, उसको हम बोलते हैं जड़त्व। क्या बोलते हैं बच्चों हम उसको? जड़त्व। चलिए अब हम बात करते हैं हमारा नेक्स्ट टॉपिक, संवेग। किसी वस्तु में समाहित गति की कुल मात्रा को संवेग कहते हैं। मतलब कोई वस्तु है, उस वस्तु में समाहित गति की कुल मात्रा। उदाहरण के तौर पर हम इसमें बात करेंगे, गणितीय रूप में किसी वस्तु का संवेग इसके द्रव्यमान और वेग का गुणनफल है। जैसे कि संवेग को हम P से रिप्रेजेंट करते हैं बच्चों, जो इक्वल होता है मास गुना वेलोसिटी, ठीक है, वस्तु का द्रव्यमान और वस्तु का वेग, इसको हम v से लिखते हैं। उदाहरण हम देखते हैं संवेग का। कभी भी पत्थर, कंकड़ या अन्य वस्तु को फेंककर मारने से व्यक्ति घायल हो जाता है, परंतु वस्तु का संवेग ज़्यादा होता है। वस्तु का संवेग ज़्यादा होता है। एक छोटी सी बंदूक की गोली किसी वस्तु की जान ले ले, ले सकती है, क्योंकि बंदूक की गोली का संवेग ज़्यादा होता है। चलती हुई गाड़ी से टकराने से एक व्यक्ति का ज़्यादा चोट लग सकती है, क्योंकि इस गाड़ी का संवेग ज़्यादा है, ठीक है।
और यह संवेग का बच्चों फॉर्मूला है P is equal to M into V. अक्सर सड़क पर भी बहुत से हादसे ऐसे होते हैं जिन वाहनों का जो वेग होता है वो ज़्यादा होता है। ज़्यादा होने के कारण जो व्यक्ति होता है वो जल्दी घायल हो जाता है और अक्सर हादसे इन्हीं कारण से होते हैं। चलिए बच्चे, अब हम कुछ अपने क्वेश्चंस करेंगे वेग संवेग के ऊपर। तो किसी बंदूक से निकली गोली जिसका द्रव्यमान 25 ग्राम है, वेग 100 ग्राम है, ज्ञात कीजिए। तो बच्चे वेग v हो गया, द्रव्यमान मास हो गया, इसको हमने किलोग्राम में बदल लिया और संवेग का फॉर्मूला लगा के यहाँ पर हमने आंसर को निकाल दिया। ठीक है बच्चों, अगला न्यूमेरिकल आप खुद करेंगे, अगर आपसे नहीं होता तो मुझे व्हाट्सएप करके बताइए। ये आपके डिस्प्ले पे शो हो रहा है न्यूमेरिकल। उसके बाद हमने पढ़ा न्यूटन का पहला नियम पढ़ा था, अब हम पढ़ेंगे न्यूटन का दूसरा नियम। न्यूटन के गति के एक दूसरे नियम के अनुसार किसी वस्तु के वेग परिवर्तन की दर उस पर लगने वाले असंतुलन बल की दिशा के बल से समानुपातिक होती है। मतलब कि जो दूसरा नियम है, किसी वस्तु पर संवेग के परिवर्तन की दूरी, सॉरी, दर उस पर लगने से, देखिए जो मेरा बल होता है वो निर्भर रहता है किसी संवेग और उसके समय के अनुसार। तो इसका भी न्यूमेरिकल बहुत इंपॉर्टेंट न्यूमेरिकल है बच्चों, जिसको हम करेंगे। चलिए थोड़ा बात कर लेते हैं यहाँ पर। दो हॉकी खिलाड़ी, दो हॉकी खिलाड़ी ए जिसका द्रव्यमान 50 किलोग्राम है और वेग 4 मीटर पर सेकंड है, दूसरा खिलाड़ी बी जिसका द्रव्यमान 60 है और वेग 3 मीटर पर सेकंड है। तो बच्चे यहाँ पर हमें निकालना है दोनों खिलाड़ियों का वेग के गिर जाते हैं और किस दिशा में गिरते हैं, इसको ज्ञात कीजिए। एक खिलाड़ी का द्रव्यमान दूसरे खिलाड़ी का द्रव्यमान, एक खिलाड़ी का वेग दूसरे खिलाड़ी का वेग। अगर हम इन दोनों का वेग को अच्छे तरीके से निकालते हैं तो मेरे पास ये वैल्यू आ जाती है। तो अब फॉर्मूला अपने को पता है M one U one plus M two U two is equal to कुल प्रारंभिक वेग। तो 200 प्लस 180 को करके हम यहाँ से ऐसे इस न्यूमेरिकल को सोल्व कर सकते हैं बच्चों, और जिसके अनुसार मेरा यहाँ पर आंसर आ जाएगा। तो साथ में बच्चे कुछ मैंने यहाँ पर क्वेश्चन आंसर दिए हैं आपको अभ्यास के, अति लघु बना के। इन क्वेश्चन आंसर्स को बच्चे नोट डाउन कर लीजिए पॉज कर करके वीडियो को, और इन्हीं क्वेश्चन आंसर्स की मदद से आपके पेपर बनेगा। तो बच्चे जितना हो सके मेरे इस वीडियो को भी शेयर कर दीजिए अपने दोस्तों के साथ, और जितना हो सके फैला दीजिए। और मेरे दिए गए इस नंबर पर मुझे कॉल करिए अगर आपको क्वेरी हो किसी टाइप की। चलिए, धन्यवाद, बहुत बहुत शुक्रिया।